नमस्कार, आपका स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं Chembond Chemicals Limited के बारे में। आपको बताना चाहेंगे कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को दो रुपये पच्चीस पैसे का डिविडेंड दिया है, तो जिनके पास भी शेयर है उनको प्रति शेयर दो रुपये पच्चीस पैसे का डिविडेंड मिलेगा। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अब हम कंपनी के रिजल्ट्स को देख लेते हैं। तो ये जो आंकड़े दिए गए हैं वो लाख में है। टोटल अगर इनकम की बात करें तो मार्च क्वार्टर बीस में जो इनकम थी वो छः हज़ार तीन सौ पचहत्तर थी, जो कि मार्च क्वार्टर इक्कीस में आठ हज़ार चार सौ सैंतीस दिखाई देती है इनकम। तो इस प्रकार हमें इनकम जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। अब हम एक्सपेंसेस को देख लेते हैं तो मार्च क्वार्टर बीस में एक्सपेंसेस छः हज़ार आठ सौ अंठावन लाख के थे, जो कि मार्च क्वार्टर इक्कीस में सात हज़ार आठ सौ तिरपन लाख के हो गए। तो इस प्रकार हमें एक्सपेंसेस भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब हम ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस को देख लेते हैं तो फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस में जो टोटल इनकम थी वो सत्ताईस हज़ार एक सौ आठ लाख की थी, जबकि फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस में जो इनकम है वो अट्ठाईस हज़ार नौ सौ सतहत्तर लाख है। तो इस प्रकार हमें ईयर ऑन ईयर भी इनकम भी बढ़ी हुई दिखाई दे रही है। अब हम एक्सपेंसेस को देख लेते हैं तो फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस में जो एक्सपेंसेस हैं वो छब्बीस हज़ार तीन सौ अठारह लाख के हैं, जबकि फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस में जो एक्सपेंसेस हैं वो छब्बीस हज़ार एक सौ चौबीस लाख के हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं तो हमें एक्सपेंसेस जो है ईयर ऑन ईयर घटते हुए दिखाई दे रहे हैं, जबकि हमें इनकम जो है ईयर ऑन ईयर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। अब हम कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को चेक कर लेते हैं। तो अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो मार्च क्वार्टर बीस में कंपनी लॉस में थी चार सौ बयासी लाख के, जो कि मार्च क्वार्टर इक्कीस में पाँच सौ चौरासी लाख प्रॉफिट में आ गई बिफोर टैक्स। अगर हम प्रॉफिट फॉर द पीरियड की बात करते हैं तो पाँच सौ दो लाख जो मार्च बीस क्वार्टर के प्रॉफिट लॉस थे वो चार सौ तेईस लाख मार्च क्वार्टर इक्कीस में प्रॉफिट दिखाई दे रहे हैं नेट प्रॉफिट। तो इस प्रकार हमें प्रॉफिट काफ़ी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब हम ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस को देख लेते हैं तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस में सात सौ नवासी था वो फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस में दो हज़ार आठ सौ बावन हो गया। और प्रॉफिट फॉर द पीरियड की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस में नेट प्रॉफिट तीन सौ आठ लाख का था, जो कि बीस इक्कीस में दो हज़ार चालीस लाख का हो गया। तो इस प्रकार अगर हम देखते हैं तो हमें कंपनी का परफॉर्मेंस पिछले फाइनेंशियल ईयर से इस फाइनेंशियल ईयर में काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है, काफ़ी ज़्यादा वृद्धि दिखाई दे रही है। अब हम कंपनी के एसेंशियल्स की बात कर लेते हैं तो कंपनी का जो मार्केट कैप है वो दो सौ अंठानवे दशमलव पाँच पाँच करोड़ का है। नंबर ऑफ शेयर्स एक दशमलव तीन चार करोड़ के हैं। पीवी रेशियो one point two six का है। डिविडेंड यील्ड जो है पॉइंट नाइन परसेंट का है। कंपनी के पास जो कैश रिजर्व है पॉइंट नाइन नाइन करोड़ है, मतलब लगभग एक करोड़ के आसपास। प्रमोटर्स की होल्डिंग पैंसठ दशमलव आठ आठ प्रतिशत की है। सेल्स ग्रोथ माइनस बासठ दशमलव पाँच चार प्रतिशत है। आर ओ सी दो दशमलव तीन तीन प्रतिशत का है। एंटरप्राइज की जो वैल्यू है वो दो सौ संतानवे दशमलव पाँच सात करोड़ की है। पी रेशियो पैंतीस दशमलव एक आठ का है। शेयर का जो फेस वैल्यू है वो पाँच रुपये का है। बुक वैल्यू एक सौ छिहत्तर दशमलव छः चार रुपये का है।
अगर कंपनी पर कर्जे की बात करें तो जीरो कर्ज दिखाई दे रहा है, जो कि अच्छा है, डेब्ट फ्री कंपनी है। ईपीएस की बात करें तो सिक्स पॉइंट थ्री वन है, R O E two point four one प्रतिशत है और प्रॉफिट ग्रोथ nine point four seven प्रतिशत है। अगर लास्ट ट्रेडिंग प्राइस की बात करें शेयर की तो दो सौ चौबीस रुपये पचासी पैसे का था। फिफ्टी टू वीक हाई जो है दो सौ इकतालीस रुपये का है, जो कि दस मई को बना है, मतलब इसी महीने में बना है। अगर फिफ्टी टू वीक लो की बात करें तो एक सौ तीस रुपये पच्चीस पैसे का था, जो कि उनतीस मई दो हज़ार बीस को बना है। तो इस प्रकार अगर हम देखते हैं तो कंपनी के हमें प्रॉफिट्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, लगभग छः गुना के आसपास बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब हम बात करते हैं कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड्स की। तो कंपनी के जो फाइनेंशियल ट्रेंड्स हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं। ये जो आंकड़े हैं करोड़ में है। कंपनी के जो दो हज़ार सत्रह का रेवेन्यू है वो तीन सौ नौ करोड़ का है, दो हज़ार अठारह का तीन सौ अड़तीस करोड़ का है, दो हज़ार उन्नीस में तीन सौ पाँच करोड़ और दो हज़ार बीस में दो सौ इकहत्तर करोड़। तो इस प्रकार हम देखते हैं तो कंपनी का रेवेन्यू हमें सत्रह से अठारह में तो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन उन्नीस बीस में घटता हुआ दिखाई दे रहा है। अब हम प्रॉफिट्स को देखें तो उन्नीस दशमलव तीन दो, दो हज़ार अठारह में इक्कीस दशमलव नौ पाँच, दो हज़ार उन्नीस में सत्रह दशमलव तीन चार, दो हज़ार बीस में एक दशमलव आठ सात। तो हम देखते हैं तो हमें सत्रह से अठारह में तो हमें प्रॉफिट्स बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन फिर उन्नीस और बीस में हमें घटते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लेते हैं तो प्रमोटर्स की होल्डिंग जून बीस में पैंसठ दशमलव तीन पाँच थी, जो मार्च इक्कीस में पैंसठ दशमलव आठ आठ हो गई है। तो ये प्रमोटर्स की होल्डिंग थोड़ी सी बढ़ी है। F I S holding zero दिखा रही है, D I S holding point three five थी, वही बनी हुई है। Public holding thirty four point three zero के स्थान पर थर्टी थ्री पॉइंट सेवन सिक्स हुई है, तो पब्लिक की होल्डिंग में थोड़ी सी घटी है। तो ये कंपनी के रिजल्ट थे। कंपनी ने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट पिछले फाइनेंशियल ईयर से फाइनेंशियल ईयर में दिखाया है। ये कंपनी के रिजल्ट थे जो हम मैंने आपको बताया अभी। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें। धन्यवाद।